वेलकम आवर यूटूब चैनल जी अस्वित आंसू दोस्तो बीहार परधान सिच्छक और सरसडवी बिपेसी पीटी के लिए करेंट अफेर का 50 कोशन का सेट लगाते हैं इसमें साड़े परशन बहुती इंपोर्टेंट दिये गए हैं जो आपके एक्जाम में डायरेक्ट आने की पूरी समभावना है इसलिए वीडियो को लाज तक जवर देखें चलिए सुरू करते हैं पहला प्रस्ण है माइग्रेशन ट्रेकिंग सिस्टम एप विक्सित करने वाला देश का पहला राज अहाल ही में कौन बना हैं? माइग्रेशन ट्रेकिंग सिस्टम एप विक्सित करने वाला देश का पहला राज बना हैं महराष्ट अगला प्रस्ण है सोदेशी नेविगेशन परणाली गगन का उपयोग करके बिवान की लेंडिंग कराने वाली देश की पहली एरलाइन कमपणी कौन बनी है? सोदेशी नेविगेशन परणाली गगन का उप्योग करके बिवान की लेंडिंग कराने वाली देश की पहली एरलाइन कमपनी बन गई है इंडिगो अगला प्रस्न है अहाल ही में किस राज सरकार ने अपनी तरक की पहली जिन बैंक परज़ना को मंजोडी दी है तो दोस्तो महराश राज सरकार ने अपनी तरह की पहली जिन बैंक परज़ना को मंजोडी दी है अगला प्रस्न है अहाल ही में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की क्रू में सामिल होने वाली पहली अस्वेत महिला कौन बन गई है पहली अस्वित महिला बन गई है जेसीका वाट किंग्स अगला प्रस्ण है 28 अप्रेल 2022 को नई दिल्ली में इंडियन बिल्डिंग पॉंग्रेस वेस्ट इंफरास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का प्रूसकार की स्रचना को परदान किया गया है आंसर हो जाएगा ओप्सन नमर ए अटल टेनल को अगला प्रस्ण है देश का पहला क्रिप्टो क्रेंसी बेस्ट कैफे कहां खोला गिया है देश का पहला क्रिप्टो क्रेंसी बेस्ट कैफे खोला गिया है भोपाल में अगला प्रस्ण है युनान के हैड़ाक लियोन में आयजित IWF जुनियर विश्च चेंपियंशिप 2022 में स्वन पदक जितने वाली पहली भारतिय भारत तुलक हाली में कौन बनी है युनान के हैड़ाक लियोन में आयजित IWF जुनियर विश्च चेंपियंशिप 2022 में स्वन पदक जितने वाली पहली भारतिय भारत तुलक बनी है हर्जदा सरद गरूर अगला प्रस्ण है दुनिया का सबसे लंबा काज ब्रिच जिसकी लंबाई 632 मीटर है यह कहां बनाया गया है तो दोस्तों यह बनाया गया है वियत नामें अगला प्रस्ण है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 के संबंद में कौन सा कतन सत्य है पहला कथन है यह टूनामेंट 24 अप्रेल से 3 मही तक बेंगलूरू में अलग-अस्थानों पर आयजित किया गिया तो दोस्तों यह कथन बिलकुल सही दिया गिया है अगला कथन है पदक तालिका में जैन यूनिवर्सिटी ने 20 स्वन पदक के साथ सिर्थ अस्थान प्राप्त किया यह भी कथन बिलकुल सही दिया गिया है अगला कथन है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी ने सत्रा स्वन पदक के साथ दूसरे अस्तान पड़ है यह भी कथन सही दिया गिया है इस परकार ओप्सन नम्मर डी सही हो जाएगा तीनों कथन सही है अगला प्रस्ण है देश के पहले ग्रेन फिल्ड ग्रेन अधारित एथनोल प्लांड का सुभारम बीहार के कि जिले में किया गिया है देश के पहले ग्रेन फिल्ड ग्रेन अधारित एथनोल प्लांड का सुभारम बीहार के पूर्णिया जिले में किया गिया है अगला प्रस्ण है अहाल ही में डबलू टियो के बारवे मंतरी अस्त्री समेलन का आयोजन कहां किया गिया है तो दोस्तो हाल ही में डबलू टियो के बारवे मंतरी अस्त्री समेलन का आयोजन किया गिया है सुजे लेंड के जिनेवा में अगला प्रस्ण है अहाल ही में क्वार्ड लीडर सीखर समेलन 2022 का आयोजन कहां किया गिया है क्वाड लीडर सीखर समेलन 2022 का आयोजन किया गिया है टोक्यो में अगला प्रस्न देखते हैं अहाल ही में हुए नियुक्तियों में कौन सुमेली थें पहला दिया गिया है त्रिपूरा के नए मुक मंत्री मानिक सा बिलकुल सही दिया गिया है अगला दिया गिया है भारत के 25 में मुक चुना आयुक्त राजीव कुमार यह भी बिलकुल सही दिया गिया है अगला है फिलिपिन्स के नए राश्पति मार्कोस जुनियर बने हैं यह भी कथन बिलकुल सही दिया गिया है इस प्रकार option number D सही हो जाएगा अगला प्रस्न देखते हैं हाल ही में प्रकासि पुष्टक M लेखक के संबन में कौन सुमेली थे एक तरब दिया गिया है लेखक का नाम और एक तरब दिया गिया है पुष्टक का नाम राकेस मारिया ने लिखा है अगला है रासित कि दवई लीडर पॉलिटिशन एंड सीटिजन यह भी दोस्तों बिलकुल सही दिया गिया है अगला है प्रकासिन्ह द इस्टेगल फोर्ड पूलिस रिफोर्ड इन इंडिया यह भी दोस्तों बिलकुल सही दिया गिया है इस प्रकार option number D सही हो जाएगा अगला प्रस्ण है अहाल ही में जारी विस्प डे सोंता सुचकांग 2022 के संबन में कौन सा कतन सत्य है पहला है reporter without border संसा दुआड़ा या सुचकांग जारी किया जाता है बिल्कुल सही बात है अगला है इस सुचकांग में नौर्वे डेनमार्क एम स्वेडन करमा सा पहले दूसरे वो तीसरे अस्थान पर है यह भी बिल्कुल सही दिया गया है अगला कतन है इस सुचकांग में भारत की रैंकिंग पिछले साल के 142 में अस्थान से गिर कर डेर सोवे अस्थान पर आ गयी है यह भी बिल्कुल सही दिया गया है इस प्रकार ओप्सन नमर्डी सही हो जाएगा एक दो तथा तीन तीनो कतन सही है अगला प्रस्ण है अहाल ही में पारम की गई योजना में कौन सुमेलित है पहला दिया गया है मुक मंत्री मितान योजना 36 गड़ बिल्कुल सही दिया गया है अगला है E अधिगम योजना हर्याना यह भी दोस्तों बिल्कुल सही दिया गिया है अगला है लाड़मी लच्मी योजना 2.0 मत परदेश यह भी सही दिया गिया है अगला है चारा बिजाई योजना हर्याना यह भी बिल्कुल सही दिया गिया है इस प्रकार ओप्शन नमर E सही हो जाएगा अगला प्रस्न देखते हैं हरियाना सरकार ने किस खिलारी के नाम पर पानी पत में इस्टेडियम बनाने की घोसना की है तो दोस्तो वह खिलारी का नाम है नीरत चोपड़ा अगला प्रस्न है कंचन जंगा परवत की चड़ाई करने के बाद 8000 मीटर से ज्यादा उची 5 चोटियों को फतक करने वाली पहली भारते महिला कौन बन गई है कंचन जंगा परवत की चड़ाई करने के बाद 8000 मीटर से ज़्यादा उची पांच चोटियों को फतक करने वाली पहली भारते महिला बन गई है प्रेंका मोहिते अगला प्रस्ण है भारत की पहली आदिवासी स्वास वेसाला बनाने की घोसना की स्राज के एस्टी और एस्टी विकास बिभागने की है तो दोस्तो राइट अंसर हो जाएगा ओप्सनमर डी उडिसा राज सरकारने अगला प्रस्ण है कांस फिलिम फेस्टी वर्ल के 75 संस्क्रण में कीस देश को कंट्री ओफ ओनर का दर्जा दिया गिया है कांस फिलिम फेस्टिवल के पच्चतरवे संस्करण में भारत देश को कंट्री ओफ ओनर का दर्जा दिया गिया है अगला प्रस्म देखते हैं विस्चु खाद पुरुषकर फॉंडेशन ने विस्चु खाद पुरुषकर 2022 से किसे समानित किया है अगला प्रस्म है भारत का पहला फुलोग केमेश्टी टेक्डोलोजी हब कहां खोला गिया है विस्चु खाद पुरुषकर फॉंडेशन ने विस्चु खाद पुरुषकर 2022 से समानित किया है अगला प्रस्ण है ब्राजिल के केकिस यास डू सूल में हुए 24 में मुख बधिर उलम्पिक के संबन में कौन सा कतन सत्य है पहला कतन दिया गिया है भारत ने 8 गोल, 1 सिलवर, 7 ब्रोन समेथ उल्सोलर मेडल जिते हैं बिलकुल सही दिया गिया है अगला है हर्याना की दिच्छा डागर ने गोल्फ में सोन पदक जीता है बिलकुल सही दिया गिया है अगला है सुमीत दह्या ने कुस्ती में एम धनु स्रिकांद ने निसाने वाजी में सोन पदक जीता है बिलकुल सही दिया गिया है इस परकार option number D सही हो जाएगा तीनों कतन सही है अगला प्रस्म देखते हैं दूसरे भारत नाडिक सिखर सम्मेलन 2022 में परधान मंत्री नरेन मोधी ने भाग लिया या सिखर सम्मेलन कहां आयजित किया गया था तो दोस्तों या सिखर सम्मेलन आयजित किया गया था डेर्मार के कॉपेन हेगन में अगला प्रस्म देखते हैं आईसमान भारत परधान मंत्री जन आरग योजना सेहत के तहत सो परसेंट घड़ों को कवर करने वाला सामबा जीला की सराजिया के नसासित परदेश में इस्तित है इंपोर्टेंट प्रस्न है तो दोस्तों सामबा जीला इस्तित है जम्मू कस्मिर में अगला प्रस्न है दिवंगत फोटोग्राफर दानिस सिदीकी सहीत कीन भारतियों पत्रकारों को पुलिजर पुरुषकर 2022 से समानित किया गिया है पुलिजर पुरुषकर 2022 से समानित किया गिया है साना इर्दात मट्टू अमीद दूबे जी को तथा अधनान आविदी जी को राइट अंसर हो जाएगा ओप्शन नमर्डी उप्युक सभी को अगला प्रस्ण है 188 डॉलर सलाना आय प्राप्त करने वाली पहली भारतिय कंपणी निम में से कौन बन गई है तो दोस्तों वह कंपणी का नाम है Reliance Industries अगला प्रस्ण है किस केंद्रिय मंत्री ने माई 2022 में उत्तर परदेश के रामपूर के पटवाई में देश के पहले अम्री शुरोवर का उधगाटन किया है तो दोस्तों वह केंद्रिय मंत्री का नाम है मुकतार अबस नकवी अगला प्रस्ण देखते हैं अहाल ही में किसे Temperington Foundation दोड़ा Temperington पुरुषकर 2022 से समानित किया गया है अगला प्रस्ण है अहाल ही में हुए नीधन एम उनके संबांदी छेतर के संबंद में कौन सुमेली थें पहला दिया गिया है सेख खलीपा बिन जायद अल नाहयान यू एए के राश्पती बिलकुल सही दिया गिया है अगला है पंडिस सीव कुमार सरमा संतुर वादक यह भी बिलकुल सही दिया गिया है अगला है टोनी ब्रुक्स फोर्मुला वन ड्रैवर यह भी बिलकुल सही दिया गिया है इस प्रकार आप्शन नम्मट D सही हो जाएगा अगला प्रस्न देखते हैं बायोगेस से चलने वाले भारत के पहले EV चार्जिंग इस्टेशन का उधाटन किस सहर में किया गिया है बायोगेस से चलने वाले भारत के पहले EV चार्जिंग इस्टेशन का उधाटन किया गिया है मुंबे में अगला प्रस्न है अहाल ही में इस्पेनिस फुड़ोल लीग ला लीगा 2022 का खिताब इस टीम ने जीता है ला लीगा 2022 का खिताब जीता है रियल मेडिट टीम ने अगला प्रस्न है भारा सरकार के किस मंत्राले ने दुनिया के सबसे वड़ी फिलीम ओनधार परिजना शुरू की है भारत सरकार का वब मंत्राले का नाम है सुचना एम प्रसारण मंत्राले जिसने दुनिया के सबसे बड़ी फ्लीम उनधार प्रजना शुरू की है अगला प्रस्ण है निमलिखित में से किस कमपणी द्वारा भारत का पहला हाइडोजन इंधन पर अधारित पहला सोदेशी इलक्टिक पोत का विकास एम नेमान किया जाएगा तो दोस्तो वग कमपणी का नाम है कोचिन सिप्यार लिमिटेड अगला प्रस्ण है मई 2022 में बंगाल की खाड़ी में आये चकरवाती तुफान का नाम असानी किस देशने रखा है चकरवाती तुफान का नाम असानी रखा है सिलंका देशने अगला प्रस्ण है फाईजर कमपणी ने एसिया के पहले वैस्विक दवा विकास कें की अस्थापना भारत के किस सहड में की है अगला प्रस्ण है की सराज में इस्तीत माघर गाउं भारत का पहला सहद वाला गाउं बन गया है माघर गाउं भारत का पहला सहत वौला गाउं बन गिया है जो इस्तित है महराश्ट में अगला प्रस्ण है वास्तु कला के छित्र में रोयल इंस्टिट और ब्रिटिस आर्खिटेक्चर द्वाड़ा रोयल गोर्ड मेडल 2022 से किसे समानित किया गिया है रोयल गोर्ड मेडल 2022 से समानित किया गिया है बाल किस्न बिठलदाज दोसी जी को अगला प्रस्ण है माई 2022 में राश्पती रामनात कोविन द्वारा भारती सेना के परमोग जर्णल मनोच पांडे को इस पदक से समानित किया गिया है तो दोस्तो जर्णल मनोच पांडे को समानित किया गिया है पडम विसेश सेवा पदक से अगला प्रस्ण है अहाल ही में किसे विसेश बांगला अकादनी पुरुसकार परदान किया गिया है ममता बनर जी को अगला प्रस्ण है भारतिय पुरातर स्रवेच्छन दुवडात कहां खुदाई के दुरान पांच हजार साल पुरानी आभूसन बनाने वाली फैक्टरी की खोच की गई है पांच हजार साल पुरानी आभूसन बनाने वाली फैक्टरी की खोच की गई है राखी गड़ी में जो की हर्याना में इस्तित है अगला प्रस्ण है मई 2022 में एपल कमपणी को पीछे छोड़ कर पौन सी कमपणी दुनिया की सबसी मुलवन कमपणी बन गई है मई 2022 में एपल कमपणी को पीछे छोड़ कर दुनिया के सबसे मुलवन कमपणी बन गई है सौधी आड़ा मको अगला प्रस्ण है मई 2022 में बैंकोक यानि की थाइलेंड में आयो जित थौमस कब 2022 का खिताब किस देश ने फाइनल में इंडोनेसिया को 3-0 से हड़ा कर पहली बार जिता है अगला प्रस्ण है फोर्स दौर्ण मई 2022 में जारी दुनिया के सबसे जयदा कमाई करने वाले खिलारियों की सुची में किस खिलारी ने पहला अस्तान हासिल किया है तो दोस्तो पहला अस्तान हासिल किया है लियोनल में सीने अगला प्रस्ण देखते हैं किस देश को वर्ष 2022 के लिए Association of Asian Elections और्थोरेटिज के नए अध्यच के रूप में चुना गिया है तो दोस्तो भारत देश को वर्ष 2022 के लिए Association of Asian Elections और्थोरेटिज के नए अध्यच के रूप में चुना गिया है अगला प्रस्ण है मई 2022 में करमचारियों को सुनच्छित आयपरदान करने के लिए पुरानी पैंसन योजना की बहाली को अधिसूचित करने वाला पहला राज कौन बन गिया है तो दोस्तों पहला राज बन गिया है 36 गड़ अगला प्रस्ण है अहाल ही में जारी घोषना के अनुसार Commonwealth Games 2026 से किस खेल को हटा दिया गिया है Commonwealth Games 2026 से हटा दिया गिया है तिरन दाजी को, कुस्ती को तथा निसाने बाजी को इसका राइट अंसर हो जाएगा option number D उप्यूक सभी को अगला प्रस्ण है निमलीखित में से किस राज के परसीद संगीत वाद यंत नर्सिंग पेट्टई नाग सोडम को जी आई टेग दिया गिया है तो दोस्तों तविलांडू राज के परसीद संगीत वाद यंत नर्सिंग पेट्टई नाग सोडम को जी आई टेग दिया गिया है अगला प्रस्ण है पहली बार की स्टीम ने इंडियन सूपर लीग प्रोफी का खिताब जीता है पहली बार इंडियन सूपर लीग प्रोफी का खिताब जीता है हैदरावाज एफसी ने अगलार अंतिम प्रस्ण देखते हैं विस पेरा एथलेटिस ग्रेंड पिक्स 2022 का आयजन कहां किया गिया जिसमें भारत आठमे आस्तान पर रहा था तो दोस्तों विस पेरा एथलेटिस ग्रेंड पिक्स 2022 का आयजन किया गिया था UAE के दुबे में थैंक यू